हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे चेन्नई सुपर किंग्स और यहाँ पे कोलकाता नाइट राइडर्स यानी कि csk vs kkr के बीच आईपीएल का जो मैच नंबर इकसठ खेला जाएगा। डिटेल में कवर करेंगे। वेन्यू रहेगा एमए चिदम्बरम स्टेडियम, चेन्नई के वेन्यू पे मैच खेला जाएगा। मतलब चेन्नई सुपर किंग्स का होम वेन्यू आपको देखने को मिलने वाला है। सबसे पहले वेन्यू के बारे में एक छोटी सी चीज आपको बता दूं। नॉर्मली आपको यहाँ पे क्या होता है कि चेन्नई के विकेट पे स्पिन बढ़िया देखने को मिलता है, मतलब स्पिन वर्सेस स्पिन आपको ये मैच देखने को मिलेगा, क्योंकि स्पिनर आपको चेन्नई की टीम में भी बढ़िया मिल जाएंगे और स्पिनर्स आपको कोलकाता की टीम में भी बढ़िया देखने को मिल जाएंगे। मतलब स्पिन वर्सेस स्पिन आपको ये गेम देखने को मिलने वाला है। लेकिन मैं आप लोगों को सिर्फ स्पिन के बेस पे नहीं, मैं आपको एक एक स्टैट्स यहाँ पे क्लियर करूंगा, कौन सा बल्लेबाज किस प्रकार के फॉर्म में आपको दिखेगा, वेन्यू स्टैट्स किस प्रकार के, हेड टू हेड स्टैट्स किस प्रकार के, प्लस यहाँ पे प्लेयर जो रहेगा यानी कि कोई भी बल्लेबाज किस बॉलर के सामने आउट होकर जा सकता है, किसके सामने रन कर सकता है, वो सारी चीजें मैं आपको विद स्टैट्स आगे वीडियो में कवर करूंगा। स्टैट्स का जो लेवल रहेगा वो किस लेवल का आपको देखने को मिलेगा, भाई आप लोग जब ये कंप्लीट वीडियो देखोगे ना आपको खुद चीजें क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि मैं इन स्टैट्स के ऊपर इसलिए ज्यादा मेहनत करूं ताकि आप लोग यानी कि मेरे यूजर्स जो हो एक तरफा विन कर पाए। कल के मैच में हमने एक तरफा विन किया। अगर मैं दोनों मैचेस की बात करूं, दिन वाले मैच में भी बढ़िया विनिंग्स करी और भाई रात वाले मैच में भी बढ़िया विनिंग्स करी। परब सिमरन को हमने एज ए डिफरेंशियल अपनी टीम में ट्राई किया था। पूरे फैंटेसी फील्ड में घूम के आ जाओ, किसी फैंटेसी यूट्यूबर की टीम में आपको परब सिमरन देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ हमारी टीम में था, क्योंकि हमने विद स्टैट्स वो चीजें क्लियर करी थी और आपको बोला था परब सिमरन इस मैच की बढ़िया डिफरेंशियल रहेगा। तो परब सिमरन के साथ में हम लोगों ने एक तरफा विन किया था। स्क्रीनशॉट आपको Telegram Channel पर मिल जाएंगे, जाके देख सकते हो। इस मैच की बात करेंगे जो कि csk vs kkr के बीच खेला जाएगा। अगर आपको विन करना है दोस्तों कंप्लीट वीडियो देख लेना, आपको किसी भी प्लेयर के बारे में एक परसेंट कोई भी कंफ्यूजन नहीं बचेगा। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन या फिर स्टैट्स आपको अच्छे लगे तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना। सिर्फ हजार लाइक का मैं एम रख के चलूंगा तो मेरे हिसाब से आप लोग हजार लाइक यहाँ पे जरूर कंप्लीट करा दोगे। उसके बाद में दोस्तों आगे बढ़ते हैं, यहाँ से बता दूं Telegram Channel के साथ नहीं जुड़े हो, ये Telegram Channel है, ज्वाइन कर लेना। comment सेक्शन प्लस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे लिंक मिल जाएगा, क्योंकि टॉस के बाद कोई भी अपडेट्स होंगे, फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट अगर कोई बड़ा चेंज करना पड़ेगा आपको टेलीग्राम पे टॉस के बाद अपडेट किया जाएगा। प्लस विनिंग स्क्रीनशॉट जो है पिछले मैचेस के वो भी आपको टेलीग्राम पे देखने को मिल जाएंगे, तो ज्वाइन कर लेना। comment सेक्शन और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मैच की बात करते हैं दोस्तों, अभी अपना कॉपी पेन उठा लो भाई, एक एक चीज जो आपको बताने वाला हूं वो आपके बहुत काम आएगी जब आप लोग अपना टीम सेट करोगे। सबसे पहले वेन्यू बता दूं, M A Chidambaram stadium Chennai के वेन्यू पे मैच है। टोटल 127 मैच हुए, 67 मैच विन करे फर्स्ट बैटिंग ने, 58 मैच विन करे सेकंड बैटिंग ने। अब इन स्टैट्स को देखते हुए लगता है कि शायद थोड़ा सा फेवर यहाँ पे फर्स्ट बैटिंग के जो है साइड जा सकता है, लेकिन दो मैच यहाँ पे टाई हुए, एवरेज स्कोर एक सौ अट्ठावन के आसपास है, तो मेरे हिसाब से उतना बड़ा स्कोर नहीं है। मतलब यहाँ पे चेन्नई के विकेट पे नॉर्मली आपको लो स्कोरिंग मैचेस ज्यादा देखने को मिलेंगे, बट आगे मैं जब आपको रिसेंट मैच दिखाऊंगा ना तो आपको वहां पे ये चीज क्लियर हो जाएगी कि नॉर्मली आपको पिछले चार पांच मैच में यहाँ पे कितना स्कोर बनता हुआ दिखा है, तो आप लोग उस हिसाब से भी अपना टीम सेट कर पाओगे। उसके बाद में आगे देखोगे दोस्तों, यहाँ से स्कोरिंग पैटर्न में 150 से कम इस वेन्यू पे उनचास बार स्कोर बना, 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच में 40 बार। अगर मैं दोनों को ऐड करूंगा मतलब 89 मैच आपको ऐसे मिलेंगे भाई 127 मैच में से जहां पे 170 से कम का स्कोर बना, मतलब कंडीशंस यहाँ पे थोड़ा सा बॉलिंग फेवर जरूर रहेगी। अब चेन्नई का विकेट है तो स्पिनर से यहाँ पे बढ़िया स्पिन की उम्मीद करेंगे और बढ़िया विकेट्स की उम्मीद जरूर करके चलेंगे, लेकिन जरूरी नहीं कि स्पिनर्स के फेवर में ही चीजें जाएं। अगर टीम्स को बढ़िया स्टार्ट मिलेगा तो रन भी बढ़िया देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि एक सौ उन्नीस प्लस भी यहाँ पे, सॉरी एक सौ प्लस यहाँ पे उन्नीस बार स्कोर बन चुका है, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि स्टार्ट्स दोनों टीम को किस प्रकार मिलेगा। बाकी चेन्नई के विकेट पे स्पिन बढ़िया होता है, ये चीज मैं आपको पहले क्लियर कर दूं। उसके बाद में रिसेंट मैचेस में देख लो यहां से कितना स्कोर बना पिछले मैचेस में इस वेन्यू पे। लास्ट मैच हुआ था 10 मई 2023 को, चेन्नई ने एक सौ सड़सठ करे, दिल्ली कैपिटल केवल 140 कर पाई। सेकंड मैच मुंबई एक सौ उनतालीस, चेन्नई ने 140 बना के चेज किया। थर्ड मैच में चेन्नई 200, पंजाब ने 201 बना के चेज कर दिया, 200 का स्कोर भी यहाँ पे चेज हो गया। फोर्थ मैच में सनराइजर हैदराबाद एक सौ चौंतीस, चेन्नई सुपर किंग एक सौ अड़तीस। अब देखो पिछले जो चार मैच है, अब चार मैच में से तीन मैच आपको ऐसे मिलेंगे भैया जहां पे फर्स्ट मैच, सेकंड मैच और फोर्थ मैच, जिनमें स्कोर जो है वो उतना बड़ा नहीं बना। लेकिन थर्ड मैच में देखोगे चेन्नई ने दो सौ किया तो पंजाब ने भी दो सौ का जो स्कोर था वो भी चेज कर दिया, और एक ऐसे विकेट पे जहां पे नॉर्मली स्पिन को बढ़िया मदद होती है या फिर बॉलर्स के फेवर में चीजें ज्यादा जाती हैं, वो आप लोग जो तीन मैच है इनसे भी समझ पाओगे। तो यहाँ पे वही चीज है कि दोस्त अगर स्टार्ट बढ़िया मिलता है टीम्स को जरूर यहाँ पे अच्छे रन करे जाएंगे। लेकिन ये मैच csk vs kkr के बीच में है जिसके अंदर आपको स्पिन दोनों साइड से बहुत अच्छी देखने को मिल जाएगी। तो मैं इस मैच में स्कोर की उतने बड़े की उम्मीद नहीं करूंगा, एक सौ साठ एक सौ सत्तर तो मेरे हिसाब से तो बनना भी चाहिए, क्योंकि इससे अगर कम स्कोर जाएगा ना तो टीम्स के लिए यहाँ पे डिफेंड करना भी काफी मुश्किल हो सकता है। उसके बाद में यहां से आगे बढ़ेंगे, हेड टू हेड मैचेस की बात करते हैं। दोनों टीम्स के बीच में टोटल सत्ताईस मैच हुए, अठारह चेन्नई ने विन करे, नौ कोलकाता की टीम ने विन करे। तो यहाँ पे तो चेन्नई आपको आगे देखने को मिल जाएगी। अब उसके बाद में देखोगे लास्ट मैच दोनों टीम्स के बीच तेईस अप्रैल को हो चुका है, जहां पे ईडन गार्डन्स कोलकाता का वेन्यू था, चेन्नई ने दो सौ पैंतीस करे थे, केकेआर ने एक सौ छियासी करे थे। वो देखो कोलकाता वेन्यू था जहां पे बैटिंग फेवर ज्यादा चीजें जाती है, लेकिन ये जो मैच है ये चेन्नई के वेन्यू पे जहां पे बॉलिंग के फेवर में चीजें ज्यादा जा सकती है। और कौन से गेंदबाज इंपॉर्टेंट रहेंगे, कौन से बल्लेबाज इंपॉर्टेंट रहेंगे, वो मैं आपको विद स्टैट्स क्लियर करूंगा। ऐसा नहीं है कि कुछ भी बता के निकल जाऊं, विद स्टैट्स आपको एक एक चीज यहाँ पे बिल्कुल क्लियर करके देने वाला हूं, क्योंकि आपको एक परसेंट भी कहीं पे भी कंफ्यूजन नहीं छोड़ूंगा। बस आप लोग एंड तक वीडियो में बने रहना, स्किप बिल्कुल भी मत करना। उसके बाद आपको बता दूं Vision11 का अगर आपने डाउनलोड नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। मेरे Refer Code के साथ में साइन अप करोगे आपको पांच सौ रुपये का कैश बोनस भी मिल जाएगा। सेकंड इनिंग fantasy आप लोग यहाँ पे खेल पाओगे। फर्स्ट इनिंग आपकी टीम ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया, कोई दिक्कत नहीं है, सेकंड इनिंग में टीम बनाओ, आप लोग यहाँ पे इजीली सेकंड इनिंग में भी अच्छी खासी टीम बना के विन कर सकते हो, ठीक है। एक सिंगल क्लिक में आप लोग यहाँ पे दो सौ तक कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर पाओगे। टाइम काफी कम बचा भाई, टीम क्रिएट कर ली बट टाइम कम है कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने के लिए, तो सिंगल क्लिक मारो, आप लोग जितना मर्जी चाहो उतने यहाँ पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर पाओगे। सबसे कम आपको इस प्लेटफॉर्म पे एंट्री फीस देखने को मिल जाएगी, जो कि सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, क्योंकि आपके पैसे बचने चाहिए, मेन चीज ये है। तो भैया सबसे कम आपको एंट्री फीस भी देखने को मिल जाएगी। बैटिंग fantasy, बॉलिंग fantasy और रिवर्स फैंटेसी, तीन इनके ऐसे फीचर्स है जो कि आपको सिर्फ Vision11 पे मिलेंगे, बाकी किसी अदर प्लेटफॉर्म पे नहीं मिलेंगे। एक दो दिन की बात करूँ तो भैया यहाँ पे Vision11 पे थोड़ा सा सर्वर का इशू है, टेक्निकल एरर आ जाते हैं भाई। देखो हर चीज इंसान के हाथ में नहीं है, टेक्निकल चीजें हैं, ठीक है, थोड़ा सा इश्यू हो सकता है, तो अभी वो टोटली सोल्व हो चुका है, तो आपको उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो आप लोग यहाँ पे इजीली भैया अपना ऐप जो है ओपन कर पाओगे। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा Vision11 का दोस्तों, डाउनलोड कर सकते हो। Refer Code के साथ में साइन अप करने पे आपको पांच सौ रुपीज़ का कैश बोनस भी मिल जाएगा। चेन्नई की प्लेइंग इलेवन देखते हैं सबसे पहले, उसके बाद चलेंगे फिर भैया कोलकाता की टीम पे। सबसे पहले डी वन कॉनवे के साथ में गायकवाड़ ओपनिंग करेंगे, राणे रहेंगे, शिवम दुबे, मोइन अली, अंबाती रायडू, रविंद्र जडेजा, एम एस धोनी, दीपक चाहर, महेश तीक्षणा, तुषार देशपांडे और एम पाथिराना। देखो चेन्नई की टीम में मुझे नहीं लगता कोई बड़े चेंजेस होंगे, लेकिन एक अपडेट आपको दे दूं, बेन स्टोक्स जो कि भैया थोड़ा सा इंजरी वगैरह का इशू था, अभी वो टोटली फिट हो चुके हैं, लेकिन खेलेंगे किसकी जगह पे या फिर नहीं खेलेंगे वो देखो श्योर नहीं है, ठीक है। पहली चीज तो बेन स्टोक्स बिल्कुल फिट है भैया, सिलेक्शन के लिए अवेलेबल रहेंगे। अब चेन्नई की टीम उनको लेके चलेगी नहीं लेके चलेगी वो तो एमएस के ऊपर डिपेंड करेगा, बट मेरे हिसाब से चांसेस थोड़े कम रहेंगे क्योंकि ऑलरेडी इनकी टीम जो टीम है वो पहले से बिल्कुल सेट है, ठीक है। कॉनवे की फॉर्म देखो बावन का एवरेज है, गायकवाड़ की देखोगे लगभग इकतालीस का एवरेज है, दोनों ओपनर्स तगड़ी फॉर्म में। रहाणे की एवरेज देखोगे अड़तीस के दो सौ छियासठ रन कर चुके, शिवम दुबे पैंतीस के एवरेज के साथ तीन सौ पंद्रह रन कर चुके, मोइन अली ने नौ विकेट निकाले और एक सौ चौदह रन भी करे हैं। अब मोइन अली की बैटिंग में मुझे ज्यादा भरोसा है नहीं, गेंदबाजी में जरूर ये इस मैच में इंपॉर्टेंट बन सकते हैं क्योंकि चेन्नई के विकेट पे मैच है। पहली चीज जहां पे स्पिनर्स को हेल्प होती है, मोइन अली करेंगे राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाजी, तो स्पिनर है तो भाई इंपॉर्टेंट रहेंगे। दूसरा जो kkr की टीम है उनके अंदर आपको लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज ज्यादा मिलेंगे, जैसा कि नीतीश राणा की मैं बात करूं, वेंकटेश अय्यर की बात करूं, तो लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज के आगे राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज का यूज किया जाएगा। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे राणा और वेंकटेश अय्यर के सामने आपको मोइन अली इस मैच में गेंदबाजी करते हुए जरूर दिखेंगे। विकेट मिले मिले ना मिले वो एक अलग चीज है, लेकिन गेंदबाजी करते हुए आपको जरूर दिखने वाले हैं। अंबाती रायडू रहेंगे, रविंद्र जडेजा जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करेंगे, जो कि के, जो kkr की टीम है उनके राइट हैंडेड बल्लेबाजों के सामने थोड़ी सी प्रॉब्लम खड़ी इस विकेट पे जरूर कर सकते हैं। नीचे आओगे दीपक चाहर छह मैच में चार विकेट, महेश तीक्षणा सात विकेट, तुषार देशपांडे उन्नीस और यहाँ पे पाथिराना के नाम तेरह विकेट है। मेन जो रहेंगे पाथिराना वो आपके डेथ में ज्यादा काम आएंगे, ठीक है। तो ये चेन्नई की टीम रहेगी दोस्तों। उसके बाद आगे बढ़ेंगे कोलकाता की बात करते हैं। जेसन रॉय के साथ में गुरबाज ओपनिंग करेंगे, वेंकटेश अय्यर, नीतीश राणा, आंद्रे रसल, रिंकू सिंह, शार्दुल ठाकुर, अनुकूल रॉय, सुनील नारायण रहेंगे, हर्षित राणा, वरुण चक्रवर्ती और यहाँ पे सुयास शर्मा। ये टीम आपको देखने को मिलेगी। अगर मैं kkr की बात करूं, इस टीम में भी मैं बड़े चेंजेस की एक्सपेक्टेशंस नहीं रखूंगा। मेरे हिसाब से kkr की टीम भी आपको बिल्कुल सेट देखने को मिल जाएगी। इनके पास में जेसन रॉय की फॉर्म जो काफी बढ़िया है, अड़तीस के एवरेज के साथ दो सौ अट्ठाईस रन है। गुरबाज देखो एक मैच में चलता है, एक मैच में फ्लॉप जाएगा भाई, कुछ नहीं कह सकते। अगर ट्राई करना है कर सकते हो। अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन आपको बता दूं चौबीस का एवरेज है, दो सौ सोलह रन है। वेंकटेश अय्यर लास्ट मैच की बढ़िया पारी थी, साढ़े इकतीस इकतीस के आसपास के एवरेज के साथ तीन सौ इकहत्तर रन कर चुके। लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज है, इनके सामने मोइन अली का यूज चेन्नई सुपर किंग्स की टीम जरूर करेगी, वो ध्यान रखना। नीतीश राणा ये भी लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज है, इनके सामने भी राइट आर्म ऑफ ब्रेक यानी कि भाई मोइन अली का यूज चेन्नई सुपर किंग्स की टीम जरूर करेगी। प्लस यहाँ पे नीतीश राणा भी आज के मैच में आपको शायद एक से दो ओवर की गेंदबाजी करते हुए दिखे, क्योंकि ये राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करेंगे और चेन्नई के पास में लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज हैं। शिवम दुबे, मोइन अली, भाई रविंद्र जडेजा, उनके सामने नीतीश राणा खुद एक दो ओवर की गेंदबाजी करने आ सकते हैं। विकेट मिले ना मिले अलग चीज रहेगी, लेकिन गेंदबाजी करते हुए आपको शायद राणा इस मैच में एक बार फिर से दिखने वाले हैं। उसके बाद में रसल तो इंपॉर्टेंट है बॉस। नीचे आओगे रिंकू लोअर ऑर्डर में आके अच्छी हिटिंग कर रहे हैं। शार्दुल ठाकुर के पास में विकेट उतने ज्यादा नहीं है, सात मैच में केवल चार विकेट है। कितने ओवर इनके करवाएगी भाई कोलकाता की टीम, वो डिपेंड करता है सिर्फ यहाँ पे नीतीश राणा के ऊपर, ठीक है। अनुकूल रॉय रहेंगे जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करेंगे। सुनील नरेन के नाम सात विकेट, हर्षित राणा के नाम चार, वरुण चक्रवर्ती सत्रह विकेट, तगड़ी गेंदबाजी। कोलकाता की टीम की साइड से अगर बात करेंगे सुयास के नाम दस विकेट आपको देखने को मिल जाएंगे। ये टीम रहेगी दोस्तों यहाँ पे कोलकाता नाइट राइडर्स की। अभी जो चीज स्टार्ट होगी दोस्तों, मेन स्टैट अब स्टार्ट होने वाले हैं। एक भी चीज बिल्कुल स्किप मत करना, बहुत काम आएगी। मैं आपको ये जेन्युइनली बता रहा हूं भाई, और नोट कर लेना जो जो चीजें अभी आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले गायकवाड़ की बात करेंगे।
इनका एवरेज आप लोग देखोगे सबसे कम आपको जो एवरेज दिखेगा वो लगभग साढ़े चौबीस या फिर चौबीस के आसपास का एवरेज आपको लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने, लेकिन सामने है केकेआर की टीम। अब केकेआर की टीम में आपको कोई भी लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाज नहीं मिलेगा, क्योंकि उनके पास में फास्ट गेंदबाजी में हर्षित राणा रहेंगे, शार्दुल ठाकुर उनके पास में और आंद्रे रसल उनके पास में। मेन उनके पास में तीन आपको फास्ट बॉलर्स मिलेंगे, जो कि सारे के सारे आपको राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करते दिखेंगे। मतलब कोई भी केकेआर की टीम में लेफ्ट आर्म मीडियम गेंदबाज नहीं है। उसके बाद में थोड़ा सा जो कम एवरेज है वो सत्ताईस के आसपास है राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने। अब राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने इनको क्यों प्रॉब्लम हो सकती है उसका जेन्युइन रीजन आपको बता दूं। अब देखो गायकवाड़ अगर थोड़ा सा क्रीज के अंदर भाई खड़े होकर बैटिंग करेगा ना तो मेरे हिसाब से राइट आर्म लेग ब्रेक को भी बढ़िया खेल के चला जाए, लेकिन अगर आगे निकल के बड़े शॉट लगाने की कोशिश रहेगी ना तो वहां पे भैया स्टंपिंग के चांस बन सकते हैं, क्योंकि चेन्नई का विकेट है, अगर थोड़ा सा भी स्पिन होगा ना गेंद तो वहां पे भैया हो सकता है बल्ले पे कनेक्ट ना करे और कीपर के हाथ में जाए, तो वहां पे इनके एलबीडब्ल्यू सॉरी एलबीडब्ल्यू नहीं भैया स्टंपिंग के चांसेस थोड़े बन सकते हैं, तो राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने वो चीज थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। बाकी इनके स्टैट्स मुझे बढ़िया दिख रहे हैं, थोड़ा सा टिक्के बैटिंग करेंगे रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ में, बंदा जरूर बढ़िया रन करता हुआ आपको दिखेगा। आगे बढ़ते डेवन कॉनवे की बात करते हैं, ये भी बंदा तगड़ी फॉर्म में आपको मिलेगा, लेकिन साढ़े बारह का एवरेज है राइट आर्म फास्ट के सामने, मतलब जिस गेंदबाज के पास में पेस बढ़िया होगी वहां पे इनको थोड़ी प्रॉब्लम होने वाली है। पेस का मतलब एक कम से कम पेस होनी चाहिए या गति होनी चाहिए गेंदबाज के पास, 140 प्लस कितनी भी हो कोई दिक्कत नहीं है, राइट आर्म फास्ट के सामने इश्यू है इनका, इक्यानवे गेंद में आठ बार आउट हो चुके और रन्स भी केवल 102 है, तो पेस के सामने कॉनवे को प्रॉब्लम है। मतलब हर्षित राणा स्टार्टिंग में शायद इनको थोड़ा बहुत परेशान जरूर करे, या फिर केकेआर की टीम चाहे तो मेरे हिसाब से पावर प्ले में आज के मैच में रसल का यूज कर सकती है, क्योंकि रसल के पास में पेस बढ़िया है, कहीं ना कहीं पेस के साथ में डेवन कॉनवे को बीट किया जा सकता है या फिर इनका विकेट निकाला जा सकता है। अब वो डिपेंड करता है केकेआर के कैप्टन के ऊपर वो किसके साथ में गेंदबाजी करवाएंगे। बाकी मुझे इनका एवरेज सब जगह बहुत बढ़िया देखने को मिलेगा। मीडियम के सामने छियालीस का, एक सौ एक का लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने, राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने भी देखोगे एक सौ पांच का एवरेज है। Normally right arm off break गेंदबाज लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज का विकेट निकाल लेता है, लेकिन यहाँ पे कॉनवे के स्टैट्स देखोगे राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने सबसे तगड़े आपको मिलेंगे, एक सौ पांच का एवरेज है, दो सौ निन्यानवे गेंद में चार सौ तेईस रन है, ठीक है। तो इनके सामने मेरे हिसाब से नीतीश राणा को गेंदबाजी करके ज्यादा बेनिफिट ना मिले। डेवन कॉनवे के स्टैट्स आपको हर जगह बढ़िया देखने को मिलेंगे, सिर्फ एक जगह थोड़ा बच के बैटिंग करनी पड़ेगी, वो रहेगा right arm fast Harshit Rana के सामने या फिर भाई आंद्रे रसल के सामने, क्योंकि शार्दुल के पास में पेस उतनी ज्यादा नहीं है। उसके बाद में अजिंक्य रहाणे की बात करेंगे जो कि वन डाउन बैटिंग करने आ सकते हैं। अब इनकी बैटिंग डिपेंड करेगी मैच की सिचुएशन के ऊपर। जल्दी विकेट गिरता है सीएसके का, आपको ये वन डाउन दिखेंगे, जल्दी विकेट नहीं गिरा, काफी लेट विकेट गिरेगा, शायद आपको शिवम दुबे फिर वन डाउन बैटिंग करते हुए दिख जाए। लेकिन बात करते हैं भाई यहाँ पे राणे के स्टैट्स की, सबसे कम जो एवरेज आपको दिखेगा वो यहाँ पे साढ़े चौबीस पच्चीस के आसपास एवरेज है राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाज के सामने। अब सामने वाली जो टीम है उसके अंदर आपको राइट आर्म लेग ब्रेक में या तो मिलेंगे भाई वरुण चक्रवर्ती या फिर आपको मिलेंगे सुयास शर्मा, दो उनके पास में राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाज मिलेंगे। तो यहाँ पे राणे को वरुण चक्रवर्ती और सुयास के सामने थोड़ा सा टिक के बैटिंग करनी पड़ेगी। उतने खराब आंकड़े में नहीं कहूंगा क्योंकि पच्चीस का एवरेज भी मेरे हिसाब से ठीक ठाक है, लेकिन कहीं ना कहीं चांस जरूर बनेंगे वरुण चक्रवर्ती या फिर सुयास के सामने राणे के विकेट जाने के। लेकिन इससे भी कम एवरेज जो आपको दिखेगा वो दिखेगा लगभग इक्कीस का एवरेज है राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज के सामने। देखो राइट हैंडेड बल्लेबाज normally right arm off break को बढ़िया खेल सकता है, लेकिन राणे के आंकड़े वहां पे थोड़े खराब दिख रहे हैं। दो सौ पिचहत्तर गेंद में जाके सोलह बार आउट हो चुके, वहीं लेग ब्रेक के सामने तो फिर भी ठीक ठाक है, चार सौ इकसठ गेंद में केवल तेईस ही बार आउट हुए थे, मतलब राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने ज्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो क्या यहाँ पे नीतीश राणा इनके सामने गेंदबाजी करेंगे? मेरे हिसाब से करनी चाहिए, क्योंकि एक दो ओवर ट्राई करने में बहुत कुछ नहीं जाता। लेकिन नीतीश राणा की सारी एकड़े निकाली थी लास्ट मैच। यशस्वी जायसवाल ने पहले ओवर में गेंद पकड़ के खड़ा हुआ था भाई नीतीश राणा, मुझे समझ नहीं आया मतलब क्या बनता था उस चीज का यार, क्या वो कैप्टनसी थी? मेरी समझ से चीजें बिल्कुल परे थी। तो भाई ऐसी कैप्टनसी अगर देखने को मिलेगी ना था तो भाई देखो कुछ नहीं हो सकता, फिर तो स्टेट्स गए पानी में, तो वो ध्यान में रखना। बाकी ये कैप्टन क्या करेंगे क्या नहीं वो इनके ऊपर डिपेंड करता है। तो राइट आर्म ऑफ ब्रेक यानी कि भैया नीतीश राणा जो है ट्राई कर सकते हैं, राणे के सामने शायद एक दो ओवर गेंदबाजी करे, बाकी right arm leg break Varun Chakravarthy और सुयास तो इनके सामने इंपॉर्टेंट जरूर बनेंगे। लेफ्ट आर्म चाइना मैन सामने वाली टीम में कोई आपको देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद में या फिर देखो राइट आर्म ऑफ ब्रेक में सिर्फ नीतीश राणा नहीं, वहां पे सुनील नरेन का भी नाम रहेगा, ये ध्यान रखना। तो राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज कोई भी हो सामने वाली टीम में, उसके सामने यहाँ पे राणे को थोड़ी प्रॉब्लम होगी, सुनील नरेन या फिर भैया नीतीश राणा अगर गेंदबाजी करते हैं तो। उसके बाद में शिवम दुबे की बात करें जो कि लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज है, इक्कीस का एवरेज है राइट आर्म फास्ट यानी कि पेस गेंदबाज के सामने, तो आई थिंक यहाँ पे रसल को इनके सामने गेंदबाजी जरूर करनी चाहिए या फिर हर्षित राणा को कम से कम एक दो ओवर इनके जो है निकालने चाहिए शिवम दुबे जब बैटिंग करने आएंगे। तो ये अप्रोच के साथ में नीतीश राणा को यहाँ पे कैप्टनसी जरूर करनी पड़ेगी। बाकी जगह इनके स्टैट्स काफी बढ़िया आपको दिखेंगे, अट्ठारह का एवरेज जरूर है लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने, लेकिन करंट अगर सिचुएशन के हिसाब से देखा जाएगा तो लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाज या फिर लेफ्ट आर्म मीडियम आपको केकेआर की टीम में कोई देखने को मिलेगा नहीं। अगर इस मैच में वो खिला ले तो भाई एक अलग चीज रहेगी, लेकिन अभी के लिए उनकी टीम में कोई भी आपको लेफ्ट आर्म फास्ट गेंदबाज नहीं दिखेगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा पेस के सामने इनकी प्रॉब्लम है, बाकी ठीक ठाक स्टेट्स है। सैंतीस का एवरेज लेग ब्रेक के सामने है, राइट आर्म फास्ट के सामने थोड़ा इश्यू है इनका, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने बढ़िया खेल के जाएंगे, राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने भी चौहत्तर का एवरेज है। तो मेन जो कमजोरी दिखेगी वो राइट आर्म फास्ट यानी कि रसल या फिर भैया हर्षित राणा के सामने थोड़ा सा टिक के बैटिंग जरूर करनी पड़ेगी। उसके बाद में मोइन अली, देखो बैटिंग में तो मैं इनसे ज्यादा उम्मीदें नहीं रखूंगा क्योंकि इनकी बैटिंग मेरी समझ से बाहर है भाई। ये किस प्रकार का तो शॉट सिलेक्शन करते हैं अपने को समझ नहीं आता, हर गेंद पे आगे बढ़ के शॉट मारने की कोशिश होती है तो भाई हर गेंद पे आगे निकल के बड़ी हिटिंग नहीं करी जाती। अब वो चीज इस महान आत्मा को कौन समझाए, मोइन अली को कौन समझाने जाएगा भाई, वो तो देखो इनको खुद सोचनी पड़ेगी। यहाँ पे देखोगे इनके स्टैट्स आपको हर जगह खराब मिलेंगे, चाइना मैन तो कोई है नहीं, इनको हटा दो। उसके बाद में यहाँ आओगे इक्कीस का एवरेज जो है वो आपको मिलेगा लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने, बीस का एवरेज आपको मिलेगा राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने। उसके बाद में ऑफ ब्रेक के सामने तो चलो फिर भी ठीक ठाक है साढ़े सैंतीस का एवरेज, लेकिन यहाँ पे सुनील नारायण, वरुण चक्रवर्ती ये मेरे हिसाब से या फिर भैया सुयास शर्मा, ये तीन गेंदबाज जो कि मोइन अली के सामने इंपॉर्टेंट रहेंगे और मेरे हिसाब से मोइन अली शायद बैटिंग में इस मैच में एक बार फिर से उतना बढ़िया परफॉर्म करते हुए आपको ना दिखे, तो इस चीज की तो मुझे लगता है कि पूरी पूरी गारंटी होने वाली है, क्योंकि बल्ले के साथ में मैं इनसे बड़ी पारी की उम्मीद नहीं करने वाला, क्योंकि ये अपना विकेट थ्रो करके तो जरूर जाएगा और केकेआर के स्पिनर्स इनके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट जरूर बनने वाले हैं। उसके बाद बात करते हैं जेसन, जेसन रॉय की, मतलब यहाँ पे केकेआर के बल्लेबाजों की।
तो सबसे पहले देखोगे जेसन रॉय के जो स्टैट्स है वो आपको थोड़े से खराब कहाँ दिखेंगे, यहाँ दिखेंगे भाई 24 का एवरेज है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने, सामने वाली टीम में रविंद्र जडेजा जो कि आपको एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज मिल जाएंगे। बाकी चेन्नई की टीम में कोई भी आपको लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज नहीं दिखेगा। तो रॉय के सामने क्या यहाँ पे चेन्नई की टीम जडेजा का यूज करेगी स्टार्टिंग में, मेरे हिसाब से एमएस करेंगे नहीं, क्योंकि उनको भैया दीपक चाहर तुषार देशपांडे के साथ में ही तीन से चार ओवर तो एटलीस्ट करवाने ही करवाने हैं। तो वहां पर देखा जाएगा, मतलब फास्ट डिपार्टमेंट के अंदर आओगे तो राइट आर्म फास्ट के सामने चालीस का एवरेज है, मीडियम के सामने भी लगभग चौंतीस का एवरेज है। तो मेरे हिसाब से फास्ट बॉलिंग के सामने उतना इशू नहीं होना चाहिए। बाकी मैं आपको मैचअप्स भी दिखाऊंगा, वहां पे भी आपको चीजें क्लियर करूंगा कि कौन सा बल्लेबाज किस गेंदबाज को आउट हो सकता है। तो ये भी चीज आपके इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि भैया इन सेट से ही जाके आपको मैचअप्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इनकी प्रॉब्लम मुझे थोड़ा सा दिखेगी यहाँ पे भैया लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स यानी कि रविंद्र जडेजा के सामने हो सकती है। बाकी ठीक ठाक स्टैट्स हैं, उतने खराब नहीं है। लेग ब्रेक के सामने तेईस का एवरेज है। अब लेग ब्रेक गेंदबाज आपको कौन मिलेगा, सामने वाली टीम चेन्नई की, भाई चेन्नई की टीम में कोई लेग ब्रेक गेंदबाज है नहीं। महेश तीक्षणा है, वो ना तो मुझे राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज लगते, ना वो मुझे लेग स्पिन करते हुए दिखते, क्योंकि उनकी गेंद में मुझे कभी स्पिन देखने को मिलता ही नहीं है, ठीक है। तो ये आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखना। उसके बाद में आगे चलोगे यहाँ पे गुरबाज की बात करेंगे, इनको जो मेन प्रॉब्लम होगी वो यहाँ पे पेस के सामने होने वाली है, राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी के सामने, मतलब जिसके पास पेस बढ़िया होगी एक सौ चालीस एक सौ पैंतालीस। दीपक चाहर के पास में पेस नहीं है, लेकिन उनके पास में स्विंग या फिर कंट्रोल आपको बढ़िया मिल जाएगा, तो वहां पे भी गुरबाज को थोड़ा इश्यू हो सकता है, या फिर तुषार देशपांडे, मतलब दोनों जो सीएसके के स्ट्राइकर गेंदबाज रहेंगे तुषार देशपांडे और यहाँ पे दीपक चाहर, उनके सामने स्टार्टिंग में गुरबाज को थोड़ा टिक के बैटिंग करनी पड़ेगी। हाई चांस मुझे लगता है कि शायद तुषार देशपांडे या फिर दीपक चाहर कोई ना कोई इनका एक विकेट जरूर निकालेगा और शायद यहाँ पे गुरबाज आज के मैच में आपको उतना बढ़िया परफॉर्म करते हुए ना दिखे। उसके बाद में देखोगे साढ़े इक्कीस का एवरेज राइट आर्म मीडियम के सामने है, बाकी उनतीस का एवरेज है राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने, फिर भी ठीक ठाक है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने अठारह, मतलब यहाँ पे रविंद्र जडेजा, रविंद्र जडेजा, दीपक चाहर और भाई तुषार देशपांडे, तीन ऐसे गेंदबाज जिनमें से कोई एक यहाँ पे गुरबाज का विकेट आज के मैच में जरूर निकालेगा। मेरे हिसाब से शायद स्टार्टिंग में ही आपको इनका विकेट जाता हुआ भी दिख जाए दीपक चाहर या फिर तुषार देशपांडे के अगेंस्ट। अगर वहां पे बचेंगे तो शायद फिर रविंद्र जडेजा इनका विकेट जरूर आपको निकालते हुए दिखेंगे। आगे बढ़ते दोस्तों यहाँ पे वेंकटेश अय्यर जो कि एक लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज है, इनके स्टैट्स थोड़े से खराब दिखेंगे राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाजी के सामने। सामने चेन्नई की टीम है, उसमें कोई लेग ब्रेक गेंदबाज है नहीं। महेश तीक्षणा जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, ना तो वो लेग स्पिन करते हुए दिखते, ना वो भैया ऑफ स्पिन डालते हुए दिखते। नॉर्मली वो है तो ऑफ स्पिनर, लेकिन उनकी गेंद में स्पिन आपको देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे वेंकटेश अय्यर के हाई चांस रहेंगे आज के मैच में रन करने के, ठीक है। तो ये प्लेयर आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है भाई आज के मैच में, अगर मैं केकेआर की टीम की बात करूंगा तो। लेफ्ट लेग ब्रेक के सामने थोड़ा इश्यू जरूर है, लेकिन सामने वाली टीम चेन्नई की, चेन्नई की टीम में कोई लेग ब्रेक गेंदबाज है नहीं। बाकी जगह देखोगे फास्ट के सामने, ऑर्थोडॉक्स के सामने, तो भैया छियालीस का एवरेज है, मतलब रविंद्र जडेजा के सामने भी आज के मैच में वेंकटेश बढ़िया बैटिंग करके जरूर जा सकता है। तो आज के मैच में हाई चांस समझूंगा वेंकटेश के बल्ले से शायद आपको एक अच्छी पारी देखने को जरूर मिल जाए। उसके बाद में नीतीश राणा की बात करेंगे, इनकी कमजोरी भी आपको राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने दिखेगी। सामने चेन्नई की टीम में कोई लेग ब्रेक गेंदबाज है नहीं। फास्ट के सामने भी थोड़ी कमजोरी है इनकी, मतलब महेश पाथिराना जिनका यूज यहाँ पे चेन्नई की टीम करना चाहे यहाँ पे भाई नीतीश राणा के सामने या फिर तुषार देशपांडे का यूज जरूर कर सकती है, ठीक है। तो ये दो गेंदबाज रहेंगे। बाकी देखो विकेट तो बल्लेबाज का किसी को भी जा सकता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू स्टैट्स मेरे हिसाब से राइट आर्म फास्ट या फिर right arm leg break important. बाकी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स यानी कि जडेजा के सामने तो शायद राणा को उतनी प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि सिक्सटी का एवरेज है, बढ़िया बल्लेबाजी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स या फिर जडेजा के सामने आपको देखने को जरूर मिल जाएगी। उसके बाद में रिंकू की बात करेंगे, थोड़ा नीचे बैटिंग करेंगे, हिटिंग वाले प्लेयर है भाई, इनके स्टैट्स पे मैं नहीं कहूंगा कि आप लोग उतना ज्यादा फोकस करो, बाकी फिर भी आपको बता दूं फास्ट के सामने थोड़ा सा इनका इश्यू आपको मिलेगा। मतलब एक बार फिर से तुषार देशपांडे, मथीस पाथिराना या फिर भैया दीपक चाहर, ये इनके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से यहाँ पे मथीस पाथिराना, क्योंकि जिस नंबर पे आके यहाँ पे रिंकू बैटिंग करेंगे ना वहां पे तो देखो मथीस पाथिराना के ही चांसेस बनते भाई इनका विकेट निकालने के, ठीक है। उसके बाद में आगे देखोगे दोस्तों यहां से जो मेन चीज स्टार्ट होगी भाई बैट्समैन और बॉलर्स के मैचअप। अब आपको वो जो पीछे स्टैट्स बताई ना वो चीज आपको यहाँ पे क्लियर होगी कि वो स्टैट्स आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट है, दोनों चीजें मैं आपको रिलेट करके दिखाऊंगा। तो चेन्नई के बल्लेबाजों की बात करते हैं, सबसे पहले गायकवाड़ देखोगे एक बार आउट हो चुके वरुण चक्रवर्ती के सामने, एक बार आउट हो चुके यहाँ पे सुनील नरेन के सामने और एक बार आउट हो चुके यहाँ पे सुयास शर्मा के सामने। मतलब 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 यहाँ पे Varun Chakravarthy right arm leg break, Suyash Sharma right arm leg break, Sunil Narine देखोगे राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करेंगे। अब इनका जो थोड़ा सा इश्यू आपको दिखेगा ना, देखो तैंतीस गेंद में चक्रवर्ती के सामने केवल उनतीस रन है। अब देखो अगर केकेआर की टीम थोड़ा सा माइंड गेम खेलना चाहिए ना चेन्नई के बल्लेबाजों के साथ, तो वरुण चक्रवर्ती या फिर सुनील नरेन का यूज पावर प्ले के अंदर जरूर कर सकते हैं, क्योंकि चेन्नई के जो दो ओपनर्स है ना डीवन कॉनवे और यहाँ पे ऋतुराज गायकवाड़, ये तगड़ी फॉर्म में है और अगर इनका विकेट स्टार्टिंग में निकाल लिया ना केकेआर की टीम ने, मान के चलो शायद चेन्नई फिर उतना बड़ा स्कोर ना कर पाए, क्योंकि भाई बैकफुट पे चली जाएगी। अगर ये दो बल्लेबाज चले ना पांच छह ओवर भी तो चेन्नई बड़ा स्कोर टांगेगी, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे वरुण चक्रवर्ती या फिर सुनील नरेन का यूज शायद स्टार्टिंग में या फिर पावर प्ले में चेन्नई की टीम अगेंस्ट ऋतुराज गायकवाड़ जरूर कर सकती है। उसके बाद डेवन कॉनवे रहेंगे, एक बार आउट हो चुके वरुण चक्रवर्ती को, तो वही चीज मैंने आपको बोली कि केकेआर की टीम चाहे भैया देखो विकेट निकालने को देखेगी तो चक्रवर्ती का यूज शायद पावर प्ले में करते हुए आपको जरूर दिखे, जितना लेट करेंगे मेरे हिसाब से उतना फिर केकेआर के फेवर में चीजें ना जाए। उसके बाद में राणे के स्टैट्स देखोगे, इनकी जो मेन कमजोरी आपको दिखी थी भैया राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने, और वो चीज आपको यहाँ पे क्लियर भी होगी कि भाई सुनील नरेन के सामने चार बार आउट हो भी चुके हैं केवल अट्ठावन गेंद में। मतलब राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने जो कमजोरी पीछे मैंने आपको बताई राणे की, वो आपको यहाँ पे देखो प्रूव हो रही है कि भाई नरेन के सामने चार बार आउट हो चुके हैं, मतलब राइट आर्म ऑफ ब्रेक के सामने तो कमजोरी आपको राणे की जरूर दिखेगी। तो राणे को थोड़ा सा संभल के बैटिंग करनी पड़ेगी सुनील नरेन के सामने। शिवम दुबे देखोगे इनके स्टैट्स ठीक ठाक थे, लेकिन फास्ट के सामने थोड़ा इश्यू था। बाकी यहाँ पे देखोगे तो कोई फास्ट गेंदबाज है नहीं और केकेआर की टीम के जो गेंदबाज है उनको ज्यादा इन्होंने फेस करा भी नहीं है। केवल नरेन के सामने देखोगे सोलह गेंद में उन्नीस रन से, चक्रवर्ती के सामने जरूर एक बार आउट हो चुके, जो कि राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाजी आपको करते हुए दिखेंगे। और पीछे चलोगे यहाँ पे एक बार मैं आपको फिर से दिखा दूं भाई किसके स्टैट्स से, यहाँ पे शिवम दुबे के एक बार सेट्स के ऊपर हम लोग नजर डालेंगे तो आपको थोड़ा सा चीजें और बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएंगी। लेग ब्रेक गेंदबाजी के सामने नॉर्मली उतना इशू नहीं है, क्योंकि देखोगे तो साढ़े सैंतीस के आसपास एवरेज है। अब देखो दिक्कत पता है क्या आएंगी, दिक्कत आएगी यहाँ पे कि भैया जो चेन्नई की टीम है ना वो देखो यहाँ पे दुबे का जो यूज करती है ना वो इस सिचुएशन में करते हैं कि आप लोग जाओ और एक बड़ी हिटिंग करके आओ, मतलब 15 20 30 गेंदें जितनी भी खेली है ना, कम से कम मान लीजिए अगर 20 गेंदें खेली तो कम से कम आपका फोकस होना चाहिए 35 से 40 रन करके अपनी टीम को देके जाओ। तो वो सिचुएशन में क्या होगा कि दुबे शायद अपना विकेट थ्रो कर दे बड़ी हिटिंग के चक्कर में। अगर थोड़ा टिक्के बैटिंग करेगा बंदा श्योरली बढ़िया रन करेगा। सिर्फ एक बार आउट हो चुके वरुण चक्रवर्ती के सामने, तो वरुण चक्रवर्ती क्यों इस मैच में इंपॉर्टेंट बन सकते हैं वो आपको विद स्टैट्स यहाँ पे चीजें क्लियर हो पा रही होंगी। उसके बाद में मोइन अली की बात करते हैं, बैटिंग में मैं तो मैं ज्यादा उम्मीद इनसे रखने वाला हूं नहीं। बाकी नरेन के सामने ये दो बार ऑलरेडी आउट हो चुके हैं, जो कि एक राइट आर्म ब्रेक आपको गेंदबाज मिल जाएंगे, ठीक है। तो चेन्नई के जो मेन बल्लेबाज है उनके पूरे मैचअप्स आपके सामने है। उसके बाद बात करते हैं भाई यहाँ पे kkr के बल्लेबाजों की। सबसे पहले जेसन रॉय देखोगे, एक बार आउट हो चुके हैं महेश तीक्ष्णा को। अब महेश तीक्ष्णा का यूज तो चेन्नई की टीम जरूर कर सकती है पावर प्ले के अंदर, लेकिन मेन मेरे हिसाब से एमएस जो रहेंगे वो भाई देखो दीपक चाहर और तुषार देशपांडे के साथ कम से कम दो दो ओवर लगातार यानी कि चार ओवर जरूर करवाएंगे। उसके बाद में फिर आपको शायद तीक्ष्णा दिखे, तो मुझे नहीं लगता कि जेसन रॉय के आउट करने के चांसेस ज्यादा बनेंगे। देखो विकेट जा सकता है क्योंकि दीपक चाहर के सामने तो सिर्फ तीन गेंदें खेली। अब तीन गेंद के बेस पे यार किसी प्लेयर को जज तो कर नहीं सकते कि भाई वो किस बल्लेबाज गेंदबाज को बढ़िया खेलेगा और किसके सामने विकेट जाएगा। तुषार देशपांडे को इन्होंने फेस किया नहीं है, तो वो थोड़ा सा इश्यू है कि भैया कह नहीं सकते कि तुषार के सामने किस प्रकार की बैटिंग कर पाएंगे, लेकिन थोड़ा सा इश्यू हो सकता है, ठीक है, क्योंकि स्टार्टिंग में स्विंग आपको दोनों गेंदबाजों की गेंद में बढ़िया देखने को मिलेगा। गुरबाज की बात करें, यहाँ पे एक बार आउट हो चुके रविंद्र जडेजा को, और इनकी कमजोरी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने है, वो चीज मैं आपको पीछे प्रूव कर चुका हूं जो अदर स्टेट्स आपको दिखाई थे, ठीक है। लेकिन चेन्नई की टीम देखो जडेजा का यूज पावर प्ले में तो करेगी नहीं, अब पावर प्ले में यूज नहीं करेगी तो भाई विकेट किसको निकालना पड़ेगा, या तो फिर दीपक चाहर को या फिर तुषार देशपांडे को। तो ये दोनों जो स्ट्राइकर गेंदबाज रहेंगे kkr के जो ओपनर्स रहेंगे इनके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं। उसके बाद में देखोगे वेंकटेश अय्यर, इस बल्लेबाज के बल्ले से इस मैच में मैं एक अच्छी पारी की उम्मीद जरूर करने वाला हूं। दीपक चाहर के सामने आउट नहीं हुए, एकमात्र आउट हुए यहाँ पे सिर्फ मोइन अली के सामने, जो कि राइट आर्म ओवरे गेंदबाज है। और ये चीज मैं आपको पीछे बता चुका हूं कि भैया वेंकटेश अय्यर और नीतीश राणा दो आपको लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाज मिलेंगे kkr की टीम में, तो चेन्नई की team right arm off break में मोइन अली का यूज या फिर महेश तीक्ष्णा का यूज यहाँ पे दोनों बल्लेबाजों के सामने यानी कि अय्यर और राणा के सामने जरूर करेगी। अब इनके ऊपर डिपेंड करता है भाई ये उनके पीछे हिटिंग करने जाएंगे या फिर उनके ओवर इजीली निकालने की सोचेंगे, ठीक है। देखो हर गेंद पे हिटिंग करेंगे तो विकेट जाएगा, एक बड़ी बाउंड्री आएगी, उसके बाद में सिंगल डबल्स के ऊपर फोकस करेंगे तो शायद ये ऑफ स्पिन को भी बढ़िया खेल के चले जाएंगे। तो मैं देखो मेनली अगर बात करूं वेंकटेश अय्यर के बल्ले से एक अच्छी पारी की उम्मीद आज के मैच में जरूर करके चलूंगा। नीतीश राणा देखोगे दो बार आउट हो चुके दीपक चाहर को, एक बार आउट हो चुके यहाँ पे भैया रविंद्र जडेजा को, लेकिन इकतालीस गेंद में अट्ठावन रन भी कर रखे हैं और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी को तो फिर भी यहाँ पे बढ़िया खेलेंगे। अगर मैं राणा की बात करूं, अगर दोनों बल्लेबाजों को परेशानी होती है ना वो तो राइट आर्म लेग ब्रेक के सामने ज्यादा होती है, लेकिन राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाज आपको चेन्नई की टीम में कोई भी नहीं मिलेगा। उसके बाद में देखोगे रिंकू के स्टैट्स, रिंकू थोड़ा नीचे बैटिंग करेंगे, एक बार जडेजा को आउट हो चुके, बाकी किसी के सामने आउट हुए नहीं है।
आंद्रे रसल तो देखो किसी की भी पिटाई कर देंगे भाई, मथीस पाथिराना के सामने एक बार आउट हुए और यहाँ पे देखोगे मोइन अली के सामने एक बार। मोइन अली का यूज शायद यहाँ पे रसल के सामने भाई ना करे चेन्नई की टीम, लेकिन पाथिराना का यूज जरूर करेगी। ये चीज आप लोग जब मैच स्टार्ट होगा ना तब देख भी पाओगे, ठीक है। तो पूरे मैचअप पूरे स्टैट्स आपके सामने भाई, एक एक चीज बहुत बढ़िया तरीके से आपके सामने मैंने कवर करने की कोशिश करी है और इन स्टैट्स पे बहुत ज्यादा मेहनत लगती है। तो यार आप लोगों का भी फर्ज बनता है भाई वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो, क्योंकि ये मेहनत है वो सिर्फ आपके एक लाइक और सब्सक्राइब के लिए की जाती है और ताकि आप लोग इजिली यहाँ पे विन कर पाओ। तो यहाँ से आप लोग अभी देख पाओगे मेरा जो ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन है वो आपके सामने डी वन कॉनवे मेरी टीम में रहेंगे, गायकवाड़, नीतीश राणा, वेंकटेश अय्यर। दोनों बल्लेबाज मैं क्यों पिक करके चल रहा हूँ उसका रीजन आपको पीछे पता लग गया होगा भाई। शिवम दुबे रहेंगे, रविंद्र जडेजा, मोइन अली, यहाँ पे भैया आंद्रे रसल रहेंगे, वरुण चक्रवर्ती, मथीस पाथिराना और सुयास शर्मा। ये फिलहाल मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम है। लेकिन एक चीज ध्यान रखो भाई, आज का मैच आपके लिए ना बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग करने वाला मैच रहेगा, क्योंकि 11 प्लेयर सेलेक्ट करने के बाद भी आपके पास में जेसन रॉय की ऑप्शन बची हुई है, आपके पास में गुरबाज की ऑप्शन है, सुनील नरेन की ऑप्शन है, तो अभी भी आपके पास में बढ़िया बढ़िया ऑप्शन अवेलेबल रहेंगे। अजिंक्य रहाणे की ऑप्शन है, मतलब चार जो टॉप क्वालिटी प्लेयर है वो भी अभी आपकी टीम में नहीं आए, मतलब कोई ना कोई बड़ा प्लेयर आपको इस मैच में ड्रॉप करके रिस्क जरूर लेना पड़ेगा। वो रिस्क आपके फेवर में जाएगा या फिर आपके अगेंस्ट जाएगा भाई, वो चीज देखो आपके लक के ऊपर डिपेंड करने वाले। फिलहाल मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम आपके सामने है। अगर मैं यहाँ पे चाहूँ तो सुनील नरेन को जरूर ऐड कर सकता हूँ, क्योंकि चेन्नई के बल्लेबाजों की थोड़ी मुझे कमजोरी दिखी है भाई सुनील नरेन या फिर वरुण चक्रवर्ती के अगेंस्ट है। तो आप लोग वरुण चक्रवर्ती को as a captain vice captain भी इस मैच में ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे मेरे कैप्टन रहेंगे डेवन कॉनवे, वाइस कैप्टन रहेंगे रविंद्र जडेजा, लेकिन ये बिल्कुल फिक्स नहीं है, मैं इनके अंदर भाई चेंजेस भी कर सकता हूँ। चेंजेस करूंगा तो Telegram Channel पर आपको अपडेट जरूर किया जाएगा। अदर ऑप्शंस में बात करें, गायकवाड़ अच्छी ऑप्शन है, नीतीश राणा रहेंगे, उसके बाद आंद्रे रसल है, वरुण चक्रवर्ती ट्राई कर सकते हो लेकिन थोड़ा रिस्की पिक रहेंगे, चलेंगे तो आपको एक तरफा विन करवा देंगे, अरे भाई नहीं चले ना तो फिर आपका हो सकता है एक तरफा लॉस भी हो जाए, तो ये ध्यान रखना रिस्की रहेगा वरुण चक्रवर्ती अगर as a captain vice captain करना। बाकी मेरे हिसाब से वेंकटेश अय्यर भी इस मैच के एक अच्छी यूनिक पिक आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में जरूर मिल जाएंगे। नीतीश राणा जो शायद एक दो ओवर की गेंदबाजी भी आपको करते हुए दिखे, तो ये भी आपके पास में दो अच्छे विकल्प रहेंगे as a captain vice captain. But ये सिर्फ डेमो टीम है जो कि अभी आप लोग देख पाओगे, जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको मिलेगी Telegram Channel पर। ये Telegram Channel है, ज्वाइन कर लेना, comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पे आपको लिंक मिल जाएगा। फटाफट जाइए और भाई Telegram Channel को ज्वाइन जरूर कर लीजिए। कोई भी अपडेट होगी टॉस के बाद चेंजेस होंगे टेलीग्राम पे आपको अपडेट जरूर किया जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। मिलते हैं फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।